नमस्कार आप देख रहे हैं खबरे अभीतक और मैं हुआ आपके साथ मती मेहमद रुख करते हैं अगले खबर का मौर कुली करके हमारे समाच में अलग-अलग मिथ्र उभरते रहते हैं कई लोग मांते हैं कि मौर संफोग नहीं करते हैं ऐसा ही बयान दिये थे राजस्थान की उच्छ नयाले के नयाएं धीस रहें जस्टिस शर्वा जस्टिस शर्वा ने अपने आखरे दिलों में एक बयान दिया था और कहा था कि मौर आजिवर ब्रह्माचारी रहते हैं वो कभी संभोग नहीं करते हैं लेकिन उनकी इस दाओ पर अब पूरी तरिकेस से खारिज कर दिया है देश के जाने माने विसेसंग्यों ने पक्षी विसेसंग्यों ने जिनका मानना है कि मौर संभोग करते हैं होगा ऐसे कि जब जेस्टिस शर्म अपने आखरी दिनों में पत्रकारों से बाक्षित कर रहे थे तो उन्होंने पत्रकारों से कहा था कि मौर आजीवर संभोग नहीं करते हैं वो सदा ब्रह्माचारी रहते हैं इसके साथ उन्होंने कहा था कि इसी भगवान सरीक्रेश्टुर मौर की बगभ को अपने ताजपर लगाते थे क्योंकि मौर सदा जीवन संत की तरह रहते हैं लेकिन इन बातों को इन दावों कोहारिश कर दिया गया है वेग्यानिकों का मानना है कि मोर भी संभोग करते हैं वो भी अपने पार्टनर के साथ संभोग करते हैं लेकिन ये चंग सेकंड का होता है इसलिए वेग्यानिकों को या विस सग्यों को इसके बारे में जानकारी उटलब्द नहीं होती है क्या कुछ है और क्या है मोर की खाश्यत और मोर से जोड़ी तबाब जाने कारे के लिए देखिए ये रिपोर्ट पक्षे वैज्ञानिको के अनुसार मोर और मोरनी में एवियन प्रजनन अंग होता है जिसे कलो अका कहा जाता है इसी के माध्यम से दोनों संबंध बनाते हैं राजस्थान उच्णियाले की नियाधीश महिश चंद्र शर्मा मोर के ब्रहमाचारे को लेकर दावे को भारत की पक्षी विशशग्यों ने खारिच कर दिया है दरसल बधवार को अपने कारेकाल की आखरे दिन जस्टिस शर्मा ने कोट के बाहर मेडिया से बाच्चित में कहा कि हमने मोर को राजटे पक्षी इसलिए घोसित किया है क्योंकि वो आजिवन ब्रहमाचारी रहता है उसके जो आसों निकलते हैं मोरनी उसी को चूग कर गर्वती होती है मोर कभी भी मोरनी के साथ सेक्स नहीं करता इतना ही नहीं जस्टिस शर्मा के अनुसार मोर पंक को भगवान क्रिस्टन ने इसलिए लगाया क्योंकि वो ब्रहमाचारी है साथु संत भी इसलिए मोर पंक का इस्तिमाल करते हैं मंदिर में इसलिए मोर पंक लगाया जाता है ठीक इसी तरह गाय के अंदर भी इतने गुड़ है कि उससे राष्टे परसू गोसित किया जाना चाहिए पक्षि विसेसग्य विकरम घ्रेवाल ने सुमौर को एक नियू जेजंसी से बाच्चित में कहा जस्टिस शर्मा की बात में किसी तरह की सत्यता नहीं है मोर सभी सामाने पक्षियों की तरह ही प्रजनन करता है इस तरह के बायान के पीछे किसी तरह का वग्यानिक तरक नहीं है ये बहुत हासे असपद है कि कोई इस तरह का बायान भी दे सकता है बिते बुद्वार को जस्टिस शर्मा ने मेडिया के दिया अपने बायान में बाग की जगाए को रास्ट्र पशूग होसित करने के वकालत के साथ गाय से जुड़ा चिकित से फायदे भी गिनवाए थे मोर की ब्रह्माचारी को लेकर के दिया गया उनका बयान काफी चर्चा में रहा सोशिल मेडिया पर आलोचना के साथ साथ उनके बयान को लोगों ने जम कर मजाक भिवडाया वग्यानिकों के अनुसार मोर और मोर्नी में एवियन प्रजननंग होता है जिसलिए क्लोवका कहा जाता है जो भागिदारों के बेच सुकरानों को उस्थानांतरित करता है जिसे ये बात साफ होता है कि मोर और मोर्णी में भी अन्य पक्षियों की तरह ही प्रजनन करने की छमता है तमिलनाडू इस्तित सलीम अली विज्ञानिक और प्राकिर्टिक इतिहास केंदर किने देशक की शंकरनी एक समचार एजंसी से बाचित में कहा मोर और मोर्णी में सम्भूग महज चंद सेकंड के लिए होता है मेरी अनुसंधान के तीस वर्षों में किवल दू या तीन मौके पर ही मैंने इस तरह के घटनाद देखी है मोर मोर्णी के साथ संबंद बनाता है इसके बाद ही मोर्णी गरफती होती है मोर के पास शुक्राणों होता है और मोरनी के पास अंदे मोर के शुक्राणों मोरनी के क्लोवाका में जाकर अंदे को निशेचित करते हैं के शंकर आगे कहते हैं जस्टिस शर्मा ने बताया है कि जो मिथख है लोग सिर्फ मोर को नाच जानते हैं लेकिन ये मोर्नी का चुनाव होता है कि वो किस तरह मोर को संबंद बनाने के लिए चुड़ेगी। जो भी मोर सबसे ज़्यादा नाचता है और जिसके पंक लंबे होते हैं, मोर्नी उसे ही इसके लिए चुनती है। वो कहते हैं, उनके बेच संबहुक का वक्त कुछ पलो का होता है, इसलिए पक्षियों का पर शोध करने वाले इस प्रक्रिया को देख नहीं पाते हैं। नियोज रूम से नदीम एहमद के रिपोर्ट